हे फ्रेंड्स, देखिए आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आरवीएनएल या जिसे हम रेल विकास निगम लिमिटेड के नाम से भी जानते हैं। बहत्तर रुपये का करंट प्राइस है और कल इसने 2.63% की एक तेज़ी दिखाई है। और इस शेयर को अगर हम कहें one of the best share of railway sector तो कम नहीं होगा। रेलवे सेक्टर में सबसे बढ़िया शेयर ये मुझे लगता है। सिर्फ पंद्रह हज़ार करोड़ की कंपनी है, छोटी सी, पंद्रह हज़ार चौवन करोड़, बहत्तर का करंट प्राइस है। और पंद्रह हज़ार करोड़ के होने के बावजूद पिछहत्तर हज़ार करोड़ की ऑर्डर बुक अगले पाँच साल के लिए इसमें फुल पड़ी है बिल्कुल। और बुक वैल्यू है इसकी तैंतीस की। साथ ही साथ अगर आर ओ ई देखें तो उन्नीस परसेंट से ऊपर का और आर ओ सी सोलह परसेंट का। डिविडेंड भी कंपनी देती है, फेस वैल्यू दस की, पी है ग्यारह का, तो बहुत सस्ता पी है इसका, अच्छे रेट पर इस समय मिल रहा है, बहुत सस्ते पी पर मिल रहा है। और इस कंपनी में जो है लंबे समय के लिए ही इन्वेस्ट किए करें तो बहुत शानदार रिटर्न हमें देखने को मिलेंगे। ये बहत्तर रुपये का जो आज करंट प्राइस आपको इसका दिख रहा है, दस साल बाद सात हज़ार रुपये भी होता हुआ दिखाई दे सकता है। और कारण है इसका, देखिए जो कल ये तेज़ी दिखाई दी है, इसका क्या कारण है वो भी हम देख लेते हैं। और देखिए इस शेयर को बजट से पहले पहले जो लेना चाहता है ले लो, क्योंकि बजट के बाद ये बहुत तेज़ी से बढ़ता हुआ हमें दिखाई देगा। डेट देखिए इसकी कल की है, ग्यारह जनवरी को ही ये एक इसका नोटिस आया। ऊपर देख सकते हैं नाम रेल विकास निगम लिमिटेड। और ये कंपनी जो है अब मेट्रो में भी कामकाज करते हुए हमें दिखाई देगी। पहले ये मेट्रो लाइन नहीं बिछाती थी, सिर्फ इंडियन रेलवे की लाइन ही बिछाती थी। अब जो है देखिए इसे एक लेटर मिला है चेन्नई मेट्रो रेल से, और इसमें इसने दस किलोमीटर तक का निर्माण करना है। कहाँ? चेन्नई मेट्रो के लिए। तो बहुत शानदार ये ऑर्डर कंपनी को मिला है। इसकी जो कॉस्ट रहने वाली है इस ऑर्डर की वो रहेगी एक हज़ार एक सौ चौंतीस करोड़, तो बहुत बड़ा अमाउंट है। और इसका जो टेन्योर रहने वाला है वो रहने वाला है नीचे देखिए एक हज़ार पैंसठ दिन। तो कुल मिलाकर तीन साल में ये प्रोजेक्ट इन्होंने पूरा करना है। दोस्तों वीडियो जो थी एजुकेशनल पर्पज़ के लिए थी। अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपनी एनालिसिस ज़रूर कर लें या अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह ज़रूर ले लें। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही वीडियो आपको यहाँ मिलती रहेंगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।